हेलो फ्रेंड्स, उम्मीद करता हूँ काफ़ी ज़्यादा अच्छे होंगे आप लोग। आज की इस वीडियो में बात करने वाले हैं Finland work permit के बारे में। मैं काफ़ी टाइम से ट्रैवल कर रहा था तो कोई नई वीडियो नहीं आ पाई, तो सोचा चलो क्यों ना एक वीडियो बनाई जाए जिसमें बात करी जाए Finland work permit के बारे में, Finland work visa के बारे में, कि कैसे Finland का work visa ले सकते हो और कैसे जॉब अप्लाई कर सकते हो, क्या वेदर रहता है और कैसी सारी चीज़ें रहती हैं, उसके बारे में बात करेंगे। और कितनी सैलरी मिलती है, क्या फैसिलिटीज़ मिलती हैं, उन सारी चीज़ों के बारे में बात करने वाले हैं। तो लाइक करो, चैनल को सब्सक्राइब करो। तो दोस्तों Finland में जो जॉब निकलता है वो कई टाइप का जॉब निकलता है। अब अगर आपको देखना है कि आपकी स्किल जो है या आपकी जो एक्सपीरियंस है वो किस चीज़ में है, और यहाँ पे अगर हम बात करें बेसिकली जो नॉर्मल निकलती हैं वैकेंसीज वो किस जॉब्स की निकलती हैं, तो वो हॉस्पिटैलिटी सेक्टर की होती है, चाहे वो क्लीनिंग है, चाहे हाउस कीपिंग है, चाहे शेफ़ है, हॉस्पिटैलिटी ही बेसिकली होती है। इसके अलावा बात करें तो यहाँ पे स्किल JOBS भी होती हैं। स्किल JOBS में अगर हम बात करें तो यहाँ प्लम्बर है, इलेक्ट्रीशियन है, एच वी टेक्नीशियन है, ये JOBS बेसिकली होती हैं। एक चीज़ मैं आपको क्लियर कर देता हूँ, जॉब लेना इतना आसान नहीं है, ठीक है। जॉब मिलती है, मैं नहीं कहता हूँ जॉब आप अप्लाई नहीं कर सकते, बट मिलना इतना ज़्यादा आसान नहीं है। काफ़ी सारी वीडियोस आपने देखी होंगी, उसमें लोग बोलते हैं कि हाँ जॉब अप्लाई कर सकते हो, इतनी सैलरी है, दो लाख से चार लाख सैलरी है, मिलती है, बेसिकली इतनी सैलरी है, जॉब आप अप्लाई कर सकते हो, बट जॉब मिलना आसान नहीं है। सारे लोग सोचते होंगे कि यहाँ टूरिस्ट पे आ जाएंगे फिर उसको वर्क में कन्वर्ट कर लेंगे या ये सारी चीज़ें, तो ये चीज़ कुछ हद तक पॉसिबल है, बस कुछ हद तक पॉसिबल नहीं भी है। तो फर्स्ट ऑफ ऑल अगर आपको आना है तो आप पहले से रिसर्च करके आओ, आप किसी कंपनी में बात करके आओ कि हाँ जब आप वहाँ पे आओगे तो वो कंपनी आपको जॉब देगी या नहीं देगी। बाय the chance वो कंपनी आपको जॉब नहीं देती है तो आपका सारा कॉस्ट जो आपने लगाया है वो वेस्ट हो जाएगा। और आजकल ऐसे लोग हैं, उनसे आपको बच के रहना है जो पंद्रह हज़ार बीस हज़ार में आपको वीज़ा कहते हैं प्रोवाइड करेंगे, ये सारी चीज़ें प्रोवाइड करेंगे, जो कि फैक्ट बिल्कुल भी नहीं है। आज मौसम वैसे काफ़ी ज़्यादा अच्छा है, धूप निकली हुई है, बट इतना इतना अच्छा मौसम कभी भी रहता नहीं है। अगर सेंट्रल एशिया की बात करें हम, यूरोप की बात करें, यहाँ पे मैं बता देता हूँ जो लोग अदर यूरोपियन कंट्रीज़ में Finland का प्लान कर रहे हैं वहाँ पे मूव होने का, अगर आप प्लान कर रहे हो तो समर्स में प्लान करो, विंटर में बिल्कुल भी प्लान मत करना, क्योंकि विंटर में कंडीशन काफ़ी ज़्यादा वर्स्ट होती है वहाँ पे। मैं एक चीज़ बता देता हूँ, दिसंबर, जनवरी, फरवरी यहाँ पे थोड़ी सी JOBS निकलती हैं Finland में ड्यू टू क्रिसमस, क्योंकि क्रिसमस में काफ़ी ज़्यादा टूरिस्ट आते हैं, बट उसमें लैंग्वेज बैरियर आपको काफ़ी ज़्यादा मिलेगा, अकोमोडेशन आप वहाँ पे रहेंगे बहुत कॉस्टली है, फूड आपको बहुत कॉस्टली मिलेगा। दिन भी आप वहाँ पे रहेंगे आपके एक्सपेंसेस काफ़ी ज़्यादा आएंगे जॉब ढूंढने के टाइम पे। तो ये चीज़ ध्यान रख के माइंड में रख के जाना, किसी भी यूट्यूबर की किसी भी बंदे की बातों पे विश्वास बिल्कुल मत करना कि यहाँ पे इतनी JOBS निकली पड़ी हैं, वहाँ पे उतनी JOBS निकली पड़ी हैं। एक चीज़ शायद आप अपने हिसाब से सोच सकते हो कि अगर इतनी जॉब निकली है तो अभी तक भरा क्यों नहीं वो चीज़, ठीक है, क्योंकि जाने वाले बहुत हैं, इंडिया से भी, पाकिस्तान से भी, नेपाल से भी, बांग्लादेश से भी। लिमिटेड जो लोग होते हैं, लिमिटेड स्किल्ड वर्कर्स ही जाते हैं। उसके अलावा कुछ ऐसा नहीं है कि वहाँ पे सब लोगों को भर लिया जाए, फैक्ट्री की जॉब, ये जॉब। I agree कि लोग जाते हैं, इवन मेरे कुछ सब्सक्राइबर्स भी गए हैं, मेरे कुछ जानने वाले भी गए हैं Finland में, इंडिया से गए हैं, और वो जॉब्स में क्लीनिंग में गए हैं, फैक्ट्री में लोग जाते हैं, बट बहुत कम। एक लेवल होता है, उस लेवल तक जाएं तो हम मान सकते हैं कि हाँ जाते हैं, बट एक होता है कि चमत्कार, लक, वो लक पे गए। तो यहाँ पे मैं हंड्रेड परसेंट नहीं कह सकता कि हाँ लोग जाते हैं और जा सकते हैं, सारे जा सकते हैं, क्योंकि फिर मेरे में और उनमें फ़र्क नहीं रहेगा जो इन्फॉर्मेशन शेयर करते हैं। मैं यहाँ पे जेन्युइन इन्फॉर्मेशन रियलिटी वाली शेयर करता हूँ और वो व्यूज़ के लिए वर्क करते हैं। नवंबर के मंथ में इतना अच्छा मौसम कभी भी नहीं रहता है, तो आज अच्छी बात है कि हम आए और मौसम भी इतना अच्छा हुआ हुआ है। तो अब हम बात करते हैं कि कैसे आप अप्लाई कर सकते हो। तो डिस्क्रिप्शन में आपको कुछ कंपनीज़ का या कुछ पोर्टल्स का लिंक दे दूंगा, वहाँ से जाके आप अप्लाई कर सकते हो। वीडियो बनाने का मकसद यही था कि आप लोगों को बताया जाए कि अप्लाई हर एक बंदा कर सकता है। अप्लाई करने में कोई ऐसी दिक्कत नहीं है कि आप अप्लाई कर सकते हो या आप अप्लाई नहीं कर सकते। जॉब मिलने की थोड़ी सी दिक्कत। अप्लाई आप एक लाख कर सकते हो, दो लाख कर सकते हो, बट जॉब कितने को मिलती है वो चीज़ मेन है। काफ़ी ज़्यादा आप लोगों को बताया जाता है कि आप पंद्रह हज़ार में वीज़ा ले सकते हैं, आप दस हज़ार में वीज़ा ले सकते हैं, आप बीस हज़ार में वीज़ा ले सकते हैं। बेसिकली वो वीज़ा की कॉस्ट है। एम्बेसी में आप जाएंगे तो एम्बेसी की वह कॉस्ट है कि हाँ आपके सारे डॉक्यूमेंट्स कंप्लीट हैं, आपको एम्प्लॉयमेंट मिल चुकी है, तो आप वहाँ पे जाके ये फ़ीस पे करके ले सकते हैं। बेसिकली वीज़ा अप्लाई कर सकते हैं, नॉट एग्जैक्टली वीज़ा ले सकते हैं। बट आप लोगों को क्या बताया जाता है कि इतनी कॉस्ट में आपको वीज़ा मिलेगा। और इसके बीच में काफ़ी ज़्यादा लोग आपको लूटते भी हैं, बट आपको नहीं समझ में आता है क्योंकि वो फैक्ट नहीं है। तो ये चीज़ आपको समझनी है कि पंद्रह बीस हज़ार में आपको वीज़ा नहीं मिलता है। <laughs> पंद्रह बीस हज़ार में आपको यूरोप का वीज़ा मिलता है। जो लोग गल्फ़ जाते हैं या जो लोग मलेशिया जाते हैं उनको दो लाख डेढ़ लाख खर्च करने की क्या ज़रूरत है? या जो लोग croatia जाते हैं, malta जाते हैं, सात सात लाख छः छः लाख खर्च करके, उनको क्या ज़रूरत है? वो पंद्रह हज़ार बीस हज़ार दे के हाँ Finland चले जाएंगे, बट वो फैक्ट नहीं है। तो इस चीज़ का आपको ध्यान देना है और कुछ चीज़ें हैं जो ध्यान में रखनी है वाइल अप्लाइंग जॉब्स, तो वो मैं डिस्क्रिप्शन में सारे पोर्टल्स दे दूंगा, आप अप्लाई करें, आप ट्राई करें, बट ये मत सोचें कि हाँ हंड्रेड परसेंट हमें जॉब मिल जाएगी। कुछ हंड्रेड परसेंट जॉब मिलना इज़ नॉट पॉसिबल. अप्लाई आप कर सकते हैं। ट्रैवलिंग करते समय वीडियो बना रहा हूँ क्योंकि काफ़ी ज़्यादा आप लोगों के मैसेजेस आते हैं और कुछ लोग बेसिकली क्या करते हैं कि मैसेज करेंगे, कॉल करेंगे, बट वो दिन देखते हैं कि भाई बंदा टाइम क्या हो रहा है, तो उस चीज़ पे ध्यान दो। वीडियोस आप लोगों के लिए आ रही हैं, जेन्युइन इन्फॉर्मेशन आप लोगों को मैं दे रहा हूँ और कोशिश कर रहा हूँ कि आप लोगों को कहीं भी भटकाया ना जाए। बिकॉज़ आजकल क्या होता है कि फैक्ट एक परसेंट होता है और नाइन्टी नाइन परसेंट जो उसमें होता है वो आप लोग को अट्रैक्ट करने के लिए बताया जाता है कि इतनी सैलरी है, ऐसे कर सकते हो, हर एक अप्लाई कर सकते हो, इतनी कॉस्ट लगेगी सीवी करने की, सीवी बनाने की। तो वो चीज़ों पे ध्यान दो। वीडियो ज़्यादा लंबी नहीं रखेंगे। आई होप इन्फॉर्मेशन आपको पसंद आई होगी। वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना।